Hello, Welcome Everyone on All-Rounder Academic Classes आज हम करेंगे Roman Numerals का Practice Part तो hopefully आपने Practice जो है इससे पहले जो वीडियो है वो देख लिया होगा अगर नहीं देखा है तो प्लीज वो जरूर देखेगा चलिए, स्टार्ट करते हैं without any delay यहाँ पर है Write each of the following in Roman Numerals तो यहाँ पर हमें लिखना है Roman Numerals के अंदर सबसे पहले आता है हमारे पास 108 हम इसे कैसे लिखेंगे? सबसे पहले हम इसको break करेंगे 100 प्लस 8 के अंदर तो हमें पता है 100 जो है वो किसको denote कर रहा है? C को तो C प्लस उसके बाद 8 को हम कैसे लिखेंगे? V फिर उसके साथ 111 यहनी यह हो जाएगा total 8 तो यहाँ पर बनेगा CV 111 next हम प्रसीड करते हैं that is the 416 416 को हम कैसे break करेंगे? 400 प्लस 16 तो यहाँ पर 400 प्लस 10 प्लस 6 400 जो है देखिए सबसे पहले यहाँ पर कैसे लिखा जाएगा? D जो है D denote करता है 500 को और D से देखिए right hand side में जो भी alphabet लिखे जाएगे वो होंगे प्लस के लिए and यहाँ पर जो लिखे जाएगे means left hand side में आएगे वो होगा negative तो यहाँ पर हमने left side में लिखा है C और C denote करता है 100 को तो 500 में से जब 100 जाएगा तो बचेगा 400 और उसके लिए 10 के लिए होता है 1 cross and 6 के लिए V के साथ हम 1 लगा देंगे तो यहाँ पर जो हमारे पास Roman में मिलेगा हमें 416 वो हम लिखेंगे C D cross V I यह हो जाएगा next है C part C part हम देखते हैं 874 874 को हम कैसे लिखेंगे breaker के 800 plus 70 plus 4 तो 800 देखें D जो है यह denote करता है 500 को तो 500 के right side में जितने भी C लिखे जाएंगे वो 100 को denote कर रहे हैं और वो उसमें plus होते जाएंगे तो D C C C यहाँ पर यानि triple C है तीन बार है यहाँ पर तो 500, 600, 700, 800 और 50 जो है वो कैसे लिखेंगे L जो है यह 70 है 70 हम कैसे लिखेंगे L denote करता है 50 को और जो cross लिखा जा रहा है यह denote करता है 10 को दो बार है तो यह 50, 60, 70 और 4 जो होगा वो कैसे लिखा जाएगा V से पहले 1 लिख देंगे क्योंकि यहाँ पर right side में जो भी D C C C L क्रोस क्रोस 1 V यह हो जाएगा Next हम देखते है 3 33 यह कैसे लिखेंगे हम 300 प्लस 30 प्लस C प्लस 3 और हमें पता है C जो है यह 100 के लिए होता है 3 बार C दिया हुए 100, 100, 100 तो यह 300 हो जाएगा और 30 के लिए क्रोस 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 यह 30 और 3 के लिए 3 बार यहाँ पर हम 1 लगा देंगे तो यह हो जाएगा हमारे पार C C C क्रोस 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 1 1 1 Next is E पार्ट आता है 1,256 इसे हम कैसे लिखेंगे 1,000 प्लस 200 प्लस 50 प्लस 6 और हमें पता है कि M जो है यह दिनोट करता है 1,000 को और C जो है वो दिनोट करता है 100 को M हो जाएगा 1,000 के लिए और 200 के लिए आपर C C L जो है यह L 50 के लिए हो जाएगा और 6 के लिए V के साथ 1 तो हमारे पास बनेगा M C C L V I चलिए उसके बाद Next है यहाँ पर कुछ symbols दिये हुए है I जो है यह 1 के लिए V जो है यह 5 के लिए X या क्रोस जो है यह 10 के लिए L जो है यह 50 के लिए C जो है यह 100 के लिए होता है D जो है यह 500 के लिए M जो है यह 1000 को denote करता है हम कोशिश करेंगे कि हम इसमें करसीव handwriting में ना लिखकर simple यहाँ पर लिखे उसके बाद to remember यहाँ पर कुछ points है देखिए symbol I जो होता है यह add किया जा सकता है इसमें plus किया जा सकता है या minus किया जा सकता है कौन-कौन से दो यहाँ पर है हमारे पास V और X है सिर्फ इन में add या subtract किया जा सकता है बाकी औरों में नहीं होता है next है symbol X जो होता है ये add किया जा सकता, ये जोड़ा जा सकता है L के अंदर, यानि 50 के अंदर, C यानि 100 के अंदर, and M यानि 1000 के अंदर, और अगर subtraction की बात की जाए, तो सिर्फ और सिर्फ L और C में से ही हम minus कर सकते हैं, L जो है यह होता है 50 के लिए, और C होता है 100 के लिए, चलिए, आगे हम देख करना है, हमने simple numbers के अंदर, यहाँ पर है CC XL VI, तो यहाँ पर CC, C denote कर रहा है 100 को, तो दो बार C है, यह 200 के लिए हो जाएगा, और XL जो है, यह 40 के लिए होता है, L जो है, देखे, L से पहले लिया गया है, क्रोस को या X को, तो यह हो जाता है, L में 10 minus करेंगे, L होता है 50 के इस करेंगे, यह हो जाएगा 40 के लिए, and V1 हो जाएगा यह 6 के लिए, तो यहाँ पर है 246, next है DCC L क्रोस क्रोस VI, तो इसको हम देखते हैं, अलग-लग parts में डिवाइड करके, DCC, D जो होता है, यह 500 के लिए होता है, और C जो होता है, यह 100 के लिए होता है, तो यहाँ पर हो 600, 700, प्लस में L जो होता है, यह होता है, किसके लिए, 50 के लिए, और इसके साथ 2X और लगे होए हैं, तो X, X हो जाएगा, 50, 60, 70, और VI जो है, वो 6 के लिए, तो यह नंबर बनेगा, 7, 76, next है, C, XC, C जो है, यह दिनोट करता है, किसको, 100 को, और XC जो है, यह दिनोट करता ह है, 90 को, तो 100 प्लस 90, यहाँ पर आंसर आजाएगा, 190, next है, हमारे पास, D, C, C, L, X, I, जल्दी से बताइए, किसको दिनोट कर रहा है, D जो होता है, यह 500 के लिए होता है, और इसके राइट हैंड साइड में C लिखा गया है, तो श्योर यह क्या होगा, इसमें प्लस होगा, तो 500, 600, 700, L जो होता है, यह 50 के लिए होता है, और यहाँ पर X जो हो जाएगा, 50 में एड हो जाएगा 10, तो 60, और यहाँ पर 1 के लिए, तो यहाँ पर जो नंबर बनेगा, 761, next है, M, D, X, X, V, I, तो M होता है 1000 के लिए, और D होता है, हमारे पास 500 के लिए, दो बार X, X हैं, तो यह 20 को denote कर रहे हैं, और V, I हो जाएगा 6 के लिए, जब हम इसको total करेंगे, तो हमारे पास आएगा 1526, तो यह हो गए हमारे Romans से simple numbers में convert करना, यह simple numbers से Romans के अंदर convert करना, आपको वीडियो थोड़ा सा भी informative लगा, तो like, share, review करना, ना भूले, thank you so much for watching, thank you once again,